हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है DK Sir Classes में। जितने भी प्यारे स्टूडेंट कल 2 मार्च को पेपर देने जाएंगे English का, तो आज की इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए 10 नंबर पक्का हो गया। 10 नंबर कोई नहीं रोकेगा, गारंटी बोल रहा हूं बाबू, क्योंकि आज की इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट लेटर राइटिंग लेके आ चुके हैं। कहीं भी नहीं खोजना है, बस 4 मोस्ट इंपॉर्टेंट लेटर राइटिंग पढ़ लीजिए बाबू। 100% बोल रहा हूं, श्योर है ना कि यही आएगा तो यही आएगा। देख लीजिए, सबसे पहले दो तरीके से बताऊंगा। एक तो हो जाएगा कंप्लेंट लेटर, जो कि कंप्लेन किया जाता है ना, उस तरीके से बोर्ड एग्जाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट कंप्लेंट लेटर भी आएगा। और दूसरा नंबर यहाँ पे देख सकते हैं एडिटर पे, एडिटर पे भी दो बता देता हूं, बस दोनों को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, 100% इसी में से टकराएगा, गारंटी बोल रहा हूं बाबू। जब पेपर देके आएंगे तो बोलेंगे सर जो बताए थे ना 4 कंप्लेंट से और एक, अ, किससे, यहाँ पे देखिए एडिटर से, दोनों फंस गए सर। आज की वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है, प्यारा सा लाइक कर दीजिए और यहाँ पे लिख के भी बताएंगे कैसे लिख के आना, किस फॉर्मेट में कैसे लिखना ताकि एक भी नंबर ना कटे। अब बहुत सारे बच्चे गलती ये करते हैं, लास्ट में क्या होता है ना कि वहां पे डेट डालना है और नाम के जगह पे कुछ कुछ चेंजिंग करना है। बाबू समझ लीजिए कि क्वेश्चन को सबसे पहले तो किस टॉपिक पे तैयार करके जाना है। पहले नंबर, पहले नंबर ध्यान दीजिएगा प्यारे स्टूडेंट, पहला नंबर जो होगा टॉपिक आपका लेटर का, ये किस चीज से, कंप्लेंट लेटर बोलते हैं इसको, शिकायती पत्र बोला जाता है डियर स्टूडेंट। देखिएगा जिससे कि लिखा है ना कि write a letter to the editor, sorry the district magistrate about the nuisance, यहाँ पे देखिए caused, caused by the use of loud speakers at late night. इसका मतलब क्या बोला है प्यारे स्टूडेंट कि देर रात को लाउड स्पीकर के प्रयोग से होने वाले उपद्रव के बारे में जिला मजिस्ट्रेट को एक पत्र लिखिए। एक कदम वेरी आईएमपी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछता है बाबू। एक कदम इसको अच्छे से पढ़ लिख कर जाना है इसको। और आज की इस वीडियो में इसके बारे में ही हम लिख के सीधे सीधे बताएंगे। इस तरीका को आप अपनाते हैं तो 10 नंबर तो कोई रोकेगा ही नहीं, गारंटी है। दूसरा नंबर देखिए बाबू, ये कंप्लेंट से ये दूसरा नंबर क्या है इसमें कि write a letter to the mayor, क्या है मयूर ऑफ द, यहाँ पे कोऑपरेशन रिगार्डिंग डिस्पो, यहाँ पे डिस्पोजल ऑफ सॉलिड वेस्ट। इसके बारे में पेपर में पूछेगा ही पूछेगा। किस तरीके से पूछेगा कि write a letter to the mayor of the यानी cooperation regarding disposal of solid waste. इसका मतलब क्या पूछा है बाबू, सब लोग अच्छे से इसको पहले तो पढ़ के जाना। पूछ रहा है ना कि ठोस अपशिष्ट, क्या बोला है कि सॉलिड वेस्ट का मतलब क्या हो, ठोस अपशिष्ट के यानी कि निस्तारण के संबंध में निगमन को क्या करना है, मेयर को क्या करना है, एक पत्र लिखना है। पेपर में 100% पूछे जाने वाले ये लेटर है। इसके बाद ये तो कंप्लेंट थे, कंप्लेंट से बस दो पढ़ लेना। इसके बाद जो है बाबू देखिए ये पढ़ रहे हैं आप एडिटर पे, एडिटर पे भी आएगा 100% जो बता रहा हूं वही पूछेगा, देख लीजिएगा। इसके बाद जो है इसमें से पहला रहेगा कि write a letter to the editor of a newspaper about frequent breakdowns of water supply in your locality. ये पूछा गया ना बाबू, इसका मतलब कि अपने इलाके में बार बार जल आपूर्ति बाधित होने के बारे में किसी समाचार पत्र के संपादक को पत्र लिखे। वेरी आईएमपी है, एक कदम मोस्ट मोस्ट बता रहे हैं बाबू, इसको पढ़ के चले जाना, दस नंबर तो कोई रोकेगा ही नहीं। इसके बाद दूसरा नंबर देखिए एडिटर के बारे में, एडिटर पर क्या है कि write a letter to the editor of a newspaper complaining about the यहाँ पे frequent breakdowns of electricity in your locality. ये भी सौ परसेंट पेपर में पूछा जाएगा। क्या कह रहा है इसमें कि अपने मोहल्ले के, अपने मोहल्ले में बार बार बिजली यानी कि कट जाना या गुल होना, उसी को बोलते हैं, होने की शिकायत करते हुए किसी समाचार पत्रों के संपादक को पत्र लिखिए। सौ परसेंट पेपर में आने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो में मैंने चार बताया है, चारों को छाप लीजिएगा और इस पे यानी कि लेटर पे जो कंप्लेंट लेटर है ना सौ परसेंट ये आएगा, इस पे मैं बता देता हूं, अच्छे से छाप के जाना, तरीका समझिए कि गलती नहीं करना है भाई, एक भी गलती मत कीजिएगा। इसी पे बता देता हूं कि write a letter to the district magistrate, यानी कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पर क्या करना है, एक पत्र लिखना है कि देखिए भाई हमारे गांव में जो है ना, हमारे मोहल्ले में क्या हो रहा है कि लाउड स्पीकर बहुत जोर जोर से बज रहा है लेट नाइट तक, देर रात तक, इसका निदान कैसे हो, कैसे इसका समाधान हो, इस पे आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को पत्र लिखने के लिए पेपर में आएगा बाबू। सबसे पहले मैं मोस्ट तरीका बताता हूं कि कैसे पेपर छाप के आना है। ये लेटर राइटिंग सबको लिखने नहीं आता है बाबू, सब अच्छे से पहले तो सीख लीजिए। सबसे पहले टू यहां से स्टार्ट करिएगा, पेपर में सब लिखना स्टार्ट करिएगा तो यहाँ पे टू लिखिएगा। क्या लिखेंगे बाबू, टू लिख के कॉमा लगा दीजिएगा। समझ आ रहा है बाबू, इसी तरीके से लिखना है, टू लगा के कॉमा लगा के उस लाइन में कुछ नहीं लिखना है। फिर नीचे आइएगा, यहाँ से, यहाँ से लिखेंगे द डिस्ट्रिक्ट, किसके बारे में लिख रहे हैं, द डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को। यहाँ पे देखेंगे डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, देखिए बाबू यहाँ पे मजिस्ट्रेट लिखेंगे, मजिस्ट्रेट, ठीक है ना, यहाँ पे लिख देंगे द डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, ठीक है ना बाबू। यहाँ पे प्रयागराज, क्या लिखेंगे बाबू, प्रयागराज, प्रयागराज, इस तरीके से लिख लेंगे बाबू। यहाँ पे फुल स्टॉप दे दीजिएगा। अब यहाँ से क्या करिएगा, इस लाइन को छोड़ देना है। अब मेन बात आती है बाबू कि लेटर लिखते समय किस टॉपिक पे आप पत्र लिख रहे हैं, तो ये पत्र लेखन में सब्जेक्ट मतलब कि ज्यादा भूमिका निभाता है। जो एग्जामिनर होता है, कॉपी चेक करता है, वो सबसे पहले सब्जेक्ट देखता है। तो आपको ब्लैक पेन से सब्जेक्ट लिखना है, जैसे एस यू बी देख करके यहाँ पे डॉश दे दीजिए। और किस सब्जेक्ट पर लिख रहे हैं भाई, तो रजिस्ट्रेशन, देखिए बता, रेस्ट्रिकेशन यहाँ पे लिख दीजिएगा, बता रहे हैं अभी, restriction, restriction on loud speaker, लाउड स्पीकर्स, ठीक है, ये हो जाएगा इसका क्या बाबू सब्जेक्ट। सब्जेक्ट किस टॉपिक पे, किस सब्जेक्ट पे आप ये पत्र लिखे तो रेस्ट्रिक्शन ऑन लाउड स्पीकर, यानी कि लाउड स्पीकर पर प्रतिबंध लगाने के लिए हम पत्र लिख रहे हैं किस पे रोकथाम हो, ठीक है बाबू। अब यहाँ से मेन आपका जो है लिखना स्टार्ट होगा। सर लिखेंगे, टू जहां लिखे थे ना उसके ठीक सामने आएंगे यहाँ से। अब यहाँ से सर लिखिएगा, क्या लिखेंगे बाबू, सर लिख के कमा लगा के छोड़ दीजिए इस लाइन को। अब यहां से लिखेंगे बाबू सब्जेक्ट जो लिखे ना इसके ठीक सामने, याद रखिए कैसे फार्मूला अप्लाई करके लिखना है। क्या लिखेंगे, रिस्पेक्टफुली, रिस्पेक्ट, रिस्पेक्टफुली, क्या लिखेंगे बाबू, रिस्पेक्टफुली, कमा लगा दीजिएगा, वी लिखिएगा, we beg to, we beg to, यहां पे लिखेंगे सा या से लिखिएगा, से लिखिएगा बाबू, से, S A Y, say that, क्या लिखेंगे, से दैट, यहाँ पे लिखेंगे द, ठीक है बाबू, द के बाद से हाई लिखिएगा, high, H I G H, high school, क्या लिखेंगे, हाई स्कूल, यहां से भरेंगे, क्या लिखेंगे, हाई स्कूल एंड इंटरमीडिएट, क्या लिखेंगे, इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट लिखिएगा बाबू, ठीक है, इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन, एग्जामिनेशन, ठीक है बाबू, एग्जामिनेशन लिखिएगा। इसके बाद of UP board, of UP लिख दीजिएगा इस तरीके से, आप बोर्ड लिख दीजिए, यूपी बोर्ड लिख लीजिएगा, इस तरीके से लिख लेंगे प्यारे स्टूडेंट, यूपी बोर्ड लिखिएगा। इसके बाद क्या लिखेंगे बाबू कि एंड यूनिवर्सिटी, यहाँ पे देखिएगा एंड यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी ऐसे लिख लेंगे बाबू, एग्जामिनेशंस, एग्जामिनेशंस, ठीक है बाबू। इसके बाद लिखेंगे are, examinations are at hand, क्या लिखेंगे, at hand, at hand but the, क्या लिखेंगे, इसका पूरा अर्थ हम बताएंगे, पहले तो समझ लीजिए, पहले अच्छे समझ लीजिए। बट द, यहाँ पे लिखेंगे बट द कंटिन्यूसली, कंटिन्यूसली यहाँ पे लिखेंगे, फिर नॉइज लिखिएगा, नॉइज, ठीक है बाबू, यहाँ पे नॉइज हो जाएगा। और इसके बाद ऑफ लिखिएगा, नॉइज ऑफ लिख दीजिएगा, loud speaker, loud speakers, speakers लिखिएगा, डज नॉट, डज नॉट लिखिएगा बाबू, ठीक है ना, डज नॉट लिखिएगा। इसके बाद क्या लिखेंगे प्यारे स्टूडेंट, अलाउ, अलाउ लिखिएगा, फिर अस लिख दीजिएगा। पूरा का अर्थ हम बताएंगे, पहले तो समझ लीजिए। स्टूडेंट्स क्या लिखेंगे, स्टूडेंट्स, या फिर कमा लगा दीजिए, टू स्टडी, टू स्टडी लिखिएगा प्यारे स्टूडेंट, पीसफुली, पीसफुली लिखिएगा, फिर यहाँ पे फुल स्टॉप, इतना लिख लेंगे प्यारे स्टूडेंट। फिर यहाँ से उस लाइन को छोड़ के या फिर यहाँ से लिखिएगा, क्या लिखेंगे, द डिस्टर्बेंस, क्या लिखेंगे, the dis T R U T U R B A N C E, disturbance ऐसे लिख लीजिएगा, ठीक है। Of loud speaker, loud speakers लिखिएगा, यूजली, यूजली लिखिएगा बाबू, U S U A double L Y, usually लिखिएगा, ठीक है। रिमेन, यहाँ पे दिख रहा है रिमेन्स लिखिएगा, रिमेन्स, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ से फिर लिखेंगे प्यारे स्टूडेंट कि कंटिन्यूसली, ठीक है, कंटिन्यूसली लिख लीजिएगा, टिल नाइट, टिल मतलब देर होता है, नाइट मतलब रात, या मिड नाइट लिखिएगा, टिल मिड नाइट, ठीक है प्यारे स्टूडेंट, मिड नाइट एंड फिर क्या लिखेंगे, sometimes, sometimes, sometimes even, sometimes क्या लिखेंगे प्यारे स्टूडेंट, इवन होल, क्या लिखेंगे, even whole night, even whole night, full stop लगा दीजिएगा। इसके बाद इट लिखिएगा, इट के बाद हैज लिखिएगा, देयरफॉर लिखिएगा, क्या लिखेंगे, देयरफॉर, देयरफॉर, इसके बाद कॉमा लगा दीजिएगा, बीकम लिखिएगा, बीकम, फिर कॉमा लगा दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर डिफिकल्टीज लिखिएगा, डिफिकल्टी लिख दीजिएगा, ठीक है, टू कंसंट्रेशन, कंसंट्रेट लिख दीजिएगा, कंसंट्रेट भी वही होता है, ऑन लिखिएगा, क्या लिखेंगे प्यारे student, concentrate on studies, full stop लगा दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा और भी लिखना पड़ेगा स्टूडेंट, क्या लिखेंगे बाबू, यहाँ पे लिखिएगा वी, क्या लिखेंगे, वी, क्या लिखेंगे, वी स्टूडेंट्स, वी स्टूडेंट्स, ठीक है, सेल बी, सेल बी लिखिएगा, ऑब्लाइज, ऑब्लाइज्ड लिखिएगा। इसके बाद इफ यू, इफ यू लिखिएगा, ठीक है प्यारे स्टूडेंट, इफ यू लिखिएगा, काइंडली लिखिएगा, काइंडली, क्या लिखेंगे, काइंडली। इसके बाद लिखेंगे restricted, restricted the use, restricted the use, इसके बाद of loud speaker, loud speaker, loud speakers रहेगा यहाँ पे, स्पीकर्स, ठीक है ना। ड्यूरिंग, यहाँ पे लिखिएगा ड्यूरिंग, क्या लिखेंगे, ड्यूरिंग लिखिएगा, द एग्जामिनेशन, the examination, ठीक है बाबू, days, during the examination days लिखिएगा। बस यहाँ पे क्या करिएगा, फुल स्टॉप लगा दीजिएगा। अंतिम मंजिल पे आ चुके हैं, यहीं पे आपको बोल रहा था ना कि ये वाला जरूर लिखिएगा, thank you, thank you very much, very much, thank you very much यहाँ पे लिख दीजिएगा। बस यहाँ पे क्या करेगा प्यारे स्टूडेंट, अपना नाम नहीं लिखना है, यहाँ पे योर फेथफुली लिख लीजिएगा, जैसे your faithfully, faithfully, your faithfully आपका आज्ञाकारी, आपका वफादार जो है, यहाँ पे नाम मत लिखिएगा, यहाँ पे क्या लिखिएगा, एक्स लिख के, वाई लिख के, जेड लिख दीजिएगा। इस तरीके से एक्स वाई जेड हो जाएगा। देखिए बाबू इसको कैसे आपको अच्छे से समझना है, जैसे कि लिखना है to the district magistrate Prayagraj. To मतलब किसी के प्रति पत्र लिखते हैं तो टू का मतलब होता है प्रति, कि हम इसके प्रति भेज रहे हैं, किसके प्रति, द डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को भेज रहे हैं, कि कहाँ पे, प्रयागराज। समझ में आ गया। अब लेटर लिख रहे हैं तो किस सब्जेक्ट पे लिख रहे हैं, क्या शिकायत है भाई, तो एग्जामिनर जो है लेटर को चेक करता है कि सब्जेक्ट कहाँ डाला गया है, सब्जेक्ट पे ही नंबर मिलता है, आधा नंबर। तो हो जाएगा रेस्ट्रिक्शन ऑन लाउड स्पीकर, यानी कि लाउड स्पीकर पर प्रतिबंध लगाना है, इस पे हम लिखे हैं। यहाँ से सर लिखेंगे, यानी कि महाशय को पत्र भेज रहे हैं तो महाशय लिख के सर लिख देंगे, बस कमा लगा के छोड़ दीजिए। यहाँ से लिखेंगे respectfully we beg to say that the high school and intermediate examination of UP board and university examination are at hand had, but the continuously, uh, continuous noise of loud speaker does not allow at student to study peacefully. कहेंगे बाबू कि रिस्पेक्टफुली हम आदरपूर्वक कहना चाहते हैं, यानी कि respectfully we beg to say, हम लोग आदरपूर्वक कहना चाहते हैं कि that the high school and intermediate examination of UP board, यानी कि उत्तर प्रदेश का हाई स्कूल और इंटरमीडिएट का परीक्षा जो है क्या किया गया है, हेल्ड किया गया है, रखा गया है, जो कि यूनिवर्सिटी और मतलब यूनिवर्सिटी का भी एग्जामिनेशन चल रहे हैं। एट यहाँ पे देखिए एट हैंड बट, जो कि क्या किया गया बाबू, एग्जामिनेशन चल रहे हैं, हाई स्कूल का, इंटरमीडिएट का, यूनिवर्सिटी का भी क्या हो रहा है, एग्जामिनेशन कंटिन्यू लगातार चल रहा है। और क्या हो रहा है कि लाउड स्पीकर की जो है, यानी कि जो लाउड स्पीकर डीजे बज रहा है ना, उसकी ध्वनि जो है लगातार बच्चों को पढ़ने में क्या कर रही है, परेशानियां ला रही है। पीसफुली स्टूडेंट ध्यानपूर्वक नहीं पढ़ पा रहे हैं। तो यहाँ से लिखेंगे फिर the disturbance of loud speaker, loud speaker के परेशानी से यानी बच्चे परेशान हैं, usually remain continuously till midnight, मतलब अधिकतर देर रात, आधी रात तक ये बजता जा रहा है और बजता है। एंड समटाइम्स, और कुछ समय इवन होल नाइट, और कुछ समय तो पूरा पूरा रात बजता बजता ही रह जाता है। इट हैज़ देयरफॉर, इसलिए बिकम डिफिकल्टी, इसलिए हम लोग को परेशानियां आ रही है टू कंसंट्रेशन ऑन स्टडी, पढ़ाई को केंद्रित करने में या पढ़ाई पर ध्यान लगाने में, ठीक है। वी स्टूडेंट, हम सभी विद्यार्थी सेल बी ऑब्लाइड, हम आपसे क्या करना चाहते हैं, हम सभी विद्यार्थी जो है आपसे ऑब्लाइड करना चाहते हैं। ऑब्लाइड का मतलब क्या होता है प्यारे स्टूडेंट, यानी कि आप कह सकते हैं कि यानी कि इसके बारे में हम आपसे।
यानी कहेंगे कि बाध्य, ठीक है बाबू, बाध्य है। यहाँ पे पूरा अर्थ निकालेंगे, we student shall be obliged. यहाँ पे देखिए, if you kindly restricted the use of loud speaker during the examination days, कहेंगे कि यदि आप परीक्षा के दिनों में लाउड स्पीकर के उपयोग को प्रतिबंध करने की कृपा करें तो हम सब छात्र आपके लिए क्या होंगे, बाध्य होंगे। अब यहाँ तक हो गया ना बाबू। इसके बाद थैंक यू वेरी मच, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। योर फेथफुली भवदी लिख सकते हैं, आपका आज्ञाकारी एक्स वाई जेड, पेपर में नाम नहीं लिखना, बस ये लिख दीजिएगा। आपका 10 नंबर एकदम पक्का है बाबू, ये पेपर में पक्का ही पूछा जाएगा। वीडियो को प्यारा सा लाइक कर दीजिए और 100% इस चारों को जो बताया हूँ चारों को बढ़िया से पढ़ के जाना प्यारे स्टूडेंट। जो कंप्लेंट लेटर है, दो एडिटर है, दोनों को अच्छे से पढ़ के जाना। आज की इस वीडियो को प्यारा सा लाइक कर देना। मिलते हैं इसके साथ, जो भी बचा हुआ है इसको भी बता देते हैं। Thanks for watching.